हेलो स्टूडेंट्स, PYQ की सीरीज में इस वीडियो में हम लोग वर्ष 2020 और 2021 के प्रश्न पत्र में से डाटाबेस एंड SQL के क्वेश्चंस का सॉल्यूशन करेंगे। ये हमारा पहला प्रश्न है 2021 का, एमसीक्यू है आपका। क्वेश्चन में कहा जा रहा है duplication of data is known as, ठीक है, duplication of data is known as, data का डुप्लीकेशन क्या कहलाता है? इसका उत्तर होगा डेटा रेडुंडेंसी कहलाता है। अगला MCQ, a relational data model organizes the data into tables known as. Relational data model में डेटा को हम लोग टेबल में ऑर्गेनाइज करते हैं तो टेबल को क्या कहा जाता है? इसका सही उत्तर होगा टेबल को हम लोग रिलेशन बोलते हैं। अगला एमसीक्यू प्रश्न, a row in a table is called. किसी टेबल में रो को, रिलेशन मतलब टेबल होता है, किसी टेबल में रो को क्या बोलते हैं? इसका सही उत्तर होगा टपल्स बोलते हैं। अगला प्रश्न, DBMS, DBMS stands for, DBMS का फुल फॉर्म क्या होता है? सही उत्तर होगा डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। अगला प्रश्न, the blank command creates a new table. आपको बताना है कि इसमें से किस कमांड के जरिए हम लोग नया टेबल बना सकते हैं। सही उत्तर होगा क्रिएट टेबल कमांड। अगला प्रश्न, count is used to, count का इस्तेमाल किसके लिए होता है? सही उत्तर होगा count total number of row, यानी टोटल नंबर ऑफ रिकॉर्ड को काउंट करने के लिए काउंट फंक्शन का इस्तेमाल होता है। दरअसल ये काउंट फंक्शन है। वर्ष 2021 में आपका कोई बोर्ड एग्जाम नहीं हुआ था, आपका कंपार्टमेंट एग्जाम हुआ था, ठीक है, कोरोना के चलते। तो ये जितना भी प्रश्न आपको एमसीक्यू बताया जा रहा है, ये कंपार्टमेंट एग्जाम में जो प्रश्न पूछा गया था एमसीक्यू, उससे बताया गया है। अब हम लोग 2020 के प्रश्न पत्र में से क्वेश्चंस को देखेंगे। ये आपका एमसीक्यू है, सेम एमसीक्यू आपका 2021 में भी आया था और यही एमसीक्यू देखिए 2020 में भी आपको देखने को मिल रहा है। डीबीएमएस का फुल फॉर्म बताना है, इसका सही उत्तर होगा डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। अगला एमसीक्यू पूछा गया था, the term attribute refers to a, attribute किसे कहा जाता है? इसका सही उत्तर होगा कॉलम को कहते हैं। अगला प्रश्न 2 अंक के लिए, ठीक है, आपसे पूछा गया था write the differences between data and information. Data और इंफॉर्मेशन में क्या डिफरेंस है? हम लोग यहाँ पर दो कॉलम बना रहे हैं, एक डेटा नाम का और एक इंफॉर्मेशन नाम का, और कॉलम के माध्यम से, दो कॉलम के माध्यम से हम लोग तुलना करते हुए बताएंगे डेटा और इंफॉर्मेशन में डिफरेंस। डेटा के बारे में कहा जाता है data is the raw fact, ठीक है, रॉ फैक्ट होता है, जबकि जो आपका इंफॉर्मेशन होता है it is the processed form of data. Data का प्रोसेस्ड फॉर्म, यानी डेटा को अगर आपने प्रोसेस कर दिया तो जो कुछ बना उसे हम लोग इंफॉर्मेशन कहते हैं। Second point, it is not significant to a business.
डेटा का संबंध किसी बिजनेस से वैसा नहीं है जैसा कि इंफॉर्मेशन का संबंध किसी बिजनेस से ज्यादा है। ठीक है, सीधी सी बात है, डेटा का संबंध बिजनेस से उतना ज्यादा नहीं है जितना कि इंफॉर्मेशन का संबंध किसी बिजनेस से होता है। अगला point, data is an atomic level piece of information, यानी डेटा को आप एटॉमिक लेवल ऑफ पीस का मतलब हो गया सिंपली सा कि डेटा अपने आप में इंडिपेंडेंट एक वैल्यू होता है। ठीक है, अकेले अकेले वैल्यू को हम लोग डेटा बोलते हैं, जबकि इंफॉर्मेशन के बारे में कहा जाता है it is a collection of data, data के कलेक्शन को हम लोग इंफॉर्मेशन बोलते हैं। यहाँ एग्जाम्पल के तौर पर बताया जा रहा है कि कोई प्रोडक्ट का नाम हो या किसी स्टूडेंट का नाम हो, ये आपका डेटा हो सकता है। लेकिन वही अगर हम लोग कहें इंफॉर्मेशन का एग्जाम्पल, तो इंफॉर्मेशन का एग्जाम्पल होगा report card of a student, किसी स्टूडेंट का रिपोर्ट कार्ड जिसमें कि बहुत सारे डेटा होंगे। तो रिपोर्ट कार्ड क्या है आपका, कलेक्शन ऑफ डेटा हो गया, है ना। तो ये एग्जाम्पल होगा इंफॉर्मेशन का। डेटा के बारे में कहा जाता है मे और may not be meaningful, ठीक है, ये मीनिंगफुल हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। जबकि इंफॉर्मेशन के बारे में कहा जाता है कि इंफॉर्मेशन ऑलवेज मीनिंगफुल, ये हमेशा मीनिंगफुल होता है। अगला जो डिफरेंस है वो ये है कि अंडरस्टैंडिंग इज डिफिकल्ट, डेटा का अंडरस्टैंडिंग, डेटा का जो समझ है ये थोड़ा मुश्किल होता है, जबकि इंफॉर्मेशन का जो अंडरस्टैंडिंग होता है वो आसान होता है। तो ये दो अंक के लिए आपसे ये प्रश्न पूछा गया था, डेटा और इंफॉर्मेशन के बारे में आपको अंतर बताना था। अगला प्रश्न यहाँ पर क्या है, आपको शॉर्ट नोट्स लिखना है। ठीक है, यहाँ पर लिखा हुआ है आपका डीडीएल, डीबीएमएस, टॉटोलॉजी और सर्वर। देखिए यहाँ पर जो टॉटोलॉजी और जो सर्वर है, तो टॉटोलॉजी जो है वो बूलियन अलजेब्रा यूनिट से है, इसका आंसर हम लोग नहीं करेंगे यहाँ पर। सर्वर जो है आपका डेटा कम्युनिकेशन और नेटवर्किंग से है, तो इसका भी आंसर हम लोग नहीं करेंगे। यहाँ पर डाटाबेस और SQL से जो आपका प्रश्न है, जो आपका शॉर्ट नोट्स लिखने के लिए यहाँ होगा, वो होगा आपका एक डीडीएल और आपका एक डीबीएमएस। तो इसका हम लोग जो है, तो हम लोग केवल इन्हीं दो का शॉर्ट नोट्स लिखेंगे इस सॉल्यूशन में। बाकी टॉटोलॉजी के बारे में तो बताया जाएगा बूलियन अलजेब्रा में, और सर्वर के बारे में बताया जाएगा जब डेटा कम्युनिकेशन और नेटवर्किंग का जब सॉल्यूशन हम लोग करेंगे क्वेश्चन बैंक का तब। सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं डीडीएल। सबसे पहले तो डीडीएल का फुल फॉर्म आपको आना चाहिए। डीडीएल का फुल फॉर्म होता है डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज। ठीक है, तो डीडीएल और data definition language actually consist of SQL commands. Data definition language जो है ये बना हुआ होता है कुछ SQL कमांड से that can be used to define the database schema. Schema मतलब स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। तो डेटाबेस का स्ट्रक्चर को डिफाइन करने के लिए हमारे पास कुछ SQL कमांड्स होते हैं। इन SQL कमांड्स को लोग डीडीएल कहते हैं। It simply deals with description of the database schema and is used to create and modify the structure of database.
ये जो डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज है ये डील करता है description of the database schema, database का जो स्ट्रक्चर है उसको डिफाइन करता है। और यहाँ पर कहा जा रहा है कि used to create and modify the structure of database, database का स्ट्रक्चर को क्रिएट करने के लिए और मॉडिफाई करने के लिए इसका इस्तेमाल होता है। ठीक है, तो structure of database object in the database. DDL is a set of SQL commands. DDL जो है कुछ SQL commands का सेट होता है, used to create, modify and delete database structure but not data. तो इसका इस्तेमाल होता है डाटाबेस स्ट्रक्चर को क्रिएट करने के लिए, डाटाबेस के स्ट्रक्चर को मॉडिफाई करने के लिए, डाटाबेस के स्ट्रक्चर को डिलीट करने के लिए, न कि डेटा को डिलीट करने के लिए। ठीक है, तो डाटाबेस के स्ट्रक्चर को जो है क्रिएट, मॉडिफाई, डिलीट करने के लिए होता है, न कि डेटा के साथ ये कोई काम करता है डीडीएल। अगला डेफिनेशन है डीबीएमएस के बारे में। ठीक है, डीबीएमएस, डीबीएमएस का फुल फॉर्म होता है डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। और database management system is a computer program, ये एक कंप्यूटर प्रोग्राम होता है designed to manage a large amount of structured data. जो आपके पास स्ट्रक्चर्ड डेटा होते हैं या सिंपली डेटा समझिए, जो डेटा होता है उसको मैनेज करने के लिए, है ना। तो बहुत ज्यादा अमाउंट में, बहुत ज्यादा वॉल्यूम में अगर आपके पास डेटा है तो उसको मैनेज करने के लिए एक कंप्यूटर प्रोग्राम होता है हमारा DBMS. And run operation on the desired data requested by the user. और यहाँ पर कहता है कि यूजर यानी हम और आप जिस तरह का रिक्वेस्ट देते हैं कि इस डेटा के साथ ये ऑपरेशन करो, तो वो ऑपरेशन हमारा डीबीएमएस करता है। ठीक है, the best example of DBMS is banking. ठीक है, डीबीएमएस का जो सबसे बेहतर एग्जाम्पल है वो है आपका बैंकिंग है। बैंकिंग में देखिए क्या होता है कि बहुत सारे लोगों का अकाउंट्स होता है, उन अकाउंट्स को मैनेज करना किसके तहत होता है, डीबीएमएस के तहत होता है। तो ये था आपका 2020 में पूछा गया डाटाबेस एंड SQL से दो क्वेश्चन, दो डेफिनेशन, एक डीडीएल और एक आपका डीबीएमएस। तो ये चार अंक का था, दैट मीन्स कि प्रत्येक डेफिनेशन के लिए आपको एक एक अंक मिलने वाला था। इसके लिए एक अंक, इसके लिए एक अंक, टॉटोलॉजी का डेफिनेशन लिखने के लिए एक अंक और सर्वर का डेफिनेशन लिखने के लिए एक अंक। तो मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, जहां पर हम लोग आगे किसी और साल के क्वेश्चन बैंक का सॉल्यूशन करेंगे। तब तक के लिए थैंक यू।